गुड मॉर्निंग फ्रेंट्स अबरी वाम वेलकम टे ओल अफ यू इन आवार नियुल सेशन आफ डिजिटर गुरुकुल नमस्कार दोस्तों डिजिटर गुरुकुल में मैस्टर कांत आप लोग सब का एक फिर से स्वावत करता हूँ दोस्तों आज हम लोग बात करेंगे ज दोस्तों ने मुझे रेक्वेस्ट किया कि सर हम लोग के तैयारी जरकन से रेटर अच्छे से नहीं हो पा रही है तो उसके लिए कुछ इंपॉर्टेंट चैप्टर वाइस आप पोश्चन सेलेक्ट करके हम लोग को बताईए तो मेरा ये सार्थक प्याश आप लोग के कि बहुत ही लाप प्रद होंगे दोस्तों दोस्तों इसके पहले भी मैंने बहुत सारे वीडियो अप्लोड किये लाको दोस्तों ने देखा रहा और मैं विश्वास दिलाता हूं दोस्तों कि अगर आप लोग मेरे जितने मैंने वीडियो अप्लोड किये हैं उन सारों को दे लेना है और मेरे साथ साथ आप लोग को भी अपने आपको अपडेट करते चलना और कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है कि टोटल आउट अप जितनी कोशन में कवर करूं ना आप लोगों कितना सही किया तो चलिए अस्तों शुरू करते हैं कि जार्खन की जनगर ना में जनगर ना दोजार 11 के जनगर ना रिपोर्ट चारी किये आपको बताना है कि उस वक्त के महानिर्देसक कौन थे जब 2011 का जनगर ना किया गया महस्वर प्रशाद मिश्र आरदना पतनायक सुनिल कुमार वर्णवाल या एक चुग तो दोस्तों 2011 के जनगर ना जब जार् में कितने जिलों का गटन किया गया वर्तमान में कितने जिले हैं अरता जब जार्कंड राज्य का गटन सन 2000 में किया गया उस वक्त कितने जिले थे और अभी वर्तमान में कितने जिले हैं आपको बताने हैं तो दोस्तों आपको पता होगा कि सन 15 नहुंबर 2000 में 28 राज्य के रूप में जहारकंड का गठन किया गया उस वक्त टोटल जो हैं 800 जो हैं जिले थे जो कि अभी बढ़के 24 हो गया है जो कि आपके मन में यह प्रष्ण होगा दोस्तों कि कौन से 28 थी अर्बिक जो नए 24 बढ़के 24 हो गया है वो कौन से से है तो मैं एक आपको दिखा दूँ इससे बहुत सारे प्रशन पूचे जाते हैं दोस्तों बहुत सारे एक्जाम में पूचे गये हैं उसके बाद 18 तो जब छारकन राजिश का निर्मान हुआ पंदर नॉम्बर 2000 में उस वक्त 18 थे 19, 20, 21, 22, 23, 24 इस 6 जिलों का निर्मान जो है किया गया इस परशन पूचे किस तरह जाते हैं मैं आपको बताता हूँ जैसे पूचा सकते है कि सबसे नया जिला कौन सा बनाया गया तो वह सबसे नया जिला जो ही रामगड घक है सबसे पहले जो है पतलब, चारकंड अलग होने के बाद जो 18 जिले के बाद जो सबसे पहला औनीशवा जिला था वह लातेहार है लातेहार आप लोग देख सकते हैं दोस्तों उसका 19-19 जो जिला था वलाते हार था कब बनाया गया 4 अपरेल 2001 को उसके बाद जामताड़ा हुआ 20 तारीक को जो 20 वा था वो जामताड़ा था उसका निर्मान हुआ 26 अपरेल 2001 को उसके बाद 21 जो जिला था रेस्टिक्ट बना वो सिम्डेगा बना जो कि 30 अप्रेल 2001 को बना उसके बाद सराय केला खरसावा बना 22 वा जो जिला है वो 12 सेप्टमबर 2007 को और खोटी बना वो 23 वा जिला जो 12 सेप्टमबर 2007 जो रामगर बना वो 24 वा जिला जो 12 सेप्टमबर 2007 को ही बना तो ये टोटल जो है एक डाटा है जिसे आप लोग गयाद कर सकते हैं दो तो जो आप कहाने वाली एक्जामत के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है में भी डेट पूछ लिया जाएगा कि रामगर जो है सबसे नियुनतन जो जिला बना नियुनतन जिला वो कौन सा भी जिला बना और कब जम बना ठीक है तो रामगर बना जो 12 सेप्टमर 2007 को अगला प्रसने दोस्तो कौन सा सहर जारकंड के सांस्कृतिक राजधानी के रूप में चाना जाता है राची, देवगर, बलामोया, धनबाद तो जारकंड की जो सांस्कृतिक राजधानी है उसके रूप में देवगर को माना जाता है क्योंकि देवगर आपको पता होगा कि बाबा बैदनात यानि भकवान सिब के दादस जोते लिंगों में से एक जो है देवगर में स्तित है इसलिए बहुत फ्रमुक है वो इसी कारण से जारकंड की सांस्कीतिक राजधानी के रूप में देवगर को माना गया है अगला प्रसदी दोस्तों कि जारकंड का छlekंड का छ 4 पल भारत के छ आर्थत कितना प्रतिसे है आपको बताना है 6 प्रतिसेये लाप urban दोस्तों भारत की चैम stesso है बात की बात की ज Яए कितना है तो ना Alisa जो है वर्ग केलोमेटर टोटल है उस में से ग्रामीच चितरफल 1192 वर्ग क्लोमेटर है तो इससे आप जर्कंग मख्यत ज当 पर बहुत बार पूच जाता है कि जर्कंग राज का आकार कार więcej वहिए चैतुर भुजाकार जो है जारकंडराज का आकार है ठीक है और कोड़ जो चेतरपल है भारत की घुछ छेतरपल का जो है तो पॉइंट अगला प्रस्दे दोस्तों कि 2011 के जहरकंट के सक्षर्था दर्द कितनी है या नियुआ जो लिड़र्इसी रेट की पूछा जा रहा है कि जहरकंट का लिड़र्इसी रेट क स्थून Conference 8 चारकेंट का जो लेटरसी रेट है वो 66.40% जो है वो माना गया है इसके लवा कुछ important और factor है कहीं कहीं इसका जो है 41% भी मिलता है दोस्तो डाटा इसमें से अगर पूछ लिया जाए कि पुरुष साक्षरता दियर कितनी है तो 76.84% जो है वो पूरुष साक्षरता दर है जबकि महिला साक्षरता दर के बारे में पूछा जाए तो 53.56% यानि 53.56% जो है वो महिला साक्षरता दर है इसके अलावा एक और बात बहुत बार एक्जामस में पूछा जाता है कि सरवाधिक साक्षरता दर वाला जीला है अन्हें सबसे ज्यादा साक्षरता दर कांज है राची है जिसकी साक्षास्रता दर 76.06%, जिபकि निम्रतम जो क्म जो साक्षषे दर वाला जीला के बादे की बाद में पॉचा ही, जिसका ऍैंद- 42.8% अगर पूछा जाएकि साक्षरता दर वाले में सबसे जादा साक्षर से स्बसे कम छाक्षर वने साक्षरता दर वाले जो है प्रत्म चार जो है जिले कौन कौन से है नियुंतर्य जो है वो इसल में पाकूर है ये कूछ important जो है questions थे जो पूछे आ सकते हैं इसके अलावा जब सिक्षा की बात आई है यानि तो सिक्षा के बारे में भी पूछा जाता है कि total जो है प्रात्मिक विद्दालोय की संख्या कितनी है जारकंड में तो जारकंड में कुल जो है लगभग जो है आप मान सकते हैं कि 13,418 जो है इसमें से मज़ विद्दालय है उच विद्दालय इसमें से पूछ लिया जाए तो लगभग जो है दो हजार चार्सो पच्जीस जो है उच विद्दाल्य यह सब डाटा जो है दोस्तों में भी आपके exam में पूछा जाए सकता है महाविद्दाल्य कितने है total जो पूछा जाए अगर तो टोटल 123 जो है वो महाविद्दालय जारगन में ठीक है इसके अलाबा सकते हैं कि चेश्वा महा विद्दालय टोटल 6 है इसके बाद केंदरियव विश्वीद्दालय कि संख्या एक ही है कि केलर विष्वी ग् Lanc tôं अगला प्रसने दोस्तों कि निम्लर जिलो को उसके जनासिंख्या के अनिधिक से कब जनासिंख्या के कर्म में आठो व्यवस्तेब करना है, यानि इन जो चार जीले हैं, इन में चे सबसे अदिक जिसकी जनसिंख्या है, उसको सबसे पहले आपको रखना है, और सब्से जो है कम जनसिंख्या उसको सबसे लाश्ट में रखना है, इस तरब के क्रम में आपको मतलब decreasing order में आपको सजाना है तो आगर डिक्रिजिंग वडर में आप जाते हैं दूस्तों तो सही क्रमा आता है दोस्तों सबसे ज्मिक्ठा जहाइगा तो चिमी सिंगों का अगर टोटल जनसेंख्या की बात की जारखन की तो टोटल जनसेंख्या तीन कोरोर 29,888,134 माना गया है 2021 के संसे जानुसार से इसमें से हिंदू की जनसेंख्या सबसे जादा है 67,83 उसके बाद मुस्लिम की आते 14,53 परसंट टीक है जनसेंख्या इसके अलावा कुछ और परसंट जैसे पूछे आ सकते हैं दोस्तों की जनसेंख्या की दिष्टी से सबसे बड़ा प्रमंडल कौन सा है तो उत्री छोटनागपूर जो है जन संक्या की दिस्टी से सबसे बड़ा प्रमंडल है इसके लोग अगर सबसे छोटा प्रमंडल कौन सा है पूछा जाए तो पलामो जो है सबसे छोटा प्रमंडल है सबसे बड़ा जिला कौन सा है जन संक्या की दिस्टी से जैसे मैंने दिखाया दोस्तों कि रांची जो है जन संक्या की दिस्टी से सबसे जादा है सबसे कम की बारे में बहुँ अगर पूछ लआ जायए कि सबसे कम, जनसेंख्यागावाला जिला कौन साय सब से च्छोटा तो esasफों की सरवाधी . वाले प्रथम चार जो हैं जीले कौन-कौन से हैं तो रांची उसके बाद आता है धनबाद फिर गिरडी फिर पुर्वी शिंग्वों इस तरह से क्रम आता है नियुमतम जन संक्या की क्रम में सजाने के लिए बोला जाए तो लोहर्दगा खोटी सिंडेगा क्वाडर्मा इस जाए तो पर इसकर मीटर जो है आपके पोबुलेशन डेंसिटी कितनी अगर पूछा जाए तो चार सो चौदा वैक्ति प्रतिव और किलो मीटर इसकी देंसिटी है और जन संक्या के जार्खंड का जो है इंडिया में जो है अगर रैंकिंग पूछी जाए तो चौदवा इ जार्खंड राज्ची में जो दस लाग से अधिक आबाली वाले दो नगर कौन से आपको बताने हैं दो सिटी के बारे में पूछा जारा है ठीक है दो सिटी कौन सा है राची तता हजारी बाग धनबाद तता जमसेदपूर वो करो तता राची वो करो तता जमसेदपूर तो दस लाग के आबादी क्रॉस करने वाले जो दो जिले हैं इनमें से है धनबाद तता जमसेदपूर दोनों में ही डसलाख से ज्यादा आबादी जो रहे रहती है इन में से धनबाद कोईला नगरी के रुप में धाता है जमसेद को टाटा के लिए जंटी विख्या अगला मों प्रस्मिय के जिले कि लिए जिले हम उनको आपको उत्तर से अ cigarette करम में सजाना है, मतलब North से South के क्रम में सजाना है, कौन सा जिरा North में आता है उसके बाद धेदरे आपको South के तरफ आना है, आपको नीचे लिए कि कौन सा सही क्रम होगा North से South के लिए, तो उसके लिए जो exact क्रम होगा वो होगा दोस्तों, चत्रा, लातिहार गुमला सिम्डेगा, मेभी आपके मन में प्रशन आता होगा दोस्तों कि आपने सर कैसे बता दिया तो ये आपका ज़ाटखन का मैफ है आप लोग देखिए, ठीक है आपको सजाना कैसे बोला गया, नौर्थ से साउथ दोस्तों मेभी आप लोग देख पा रहे होंगे, ये नौर्थ है, ये साउथ है, ये इस्ट है, ये विस्ट है आपको नौर्थ तो साउथ, मेभी आप लोग देख पा रहे होंगों दोस्तों, ठीक है के प्रश्ट ने बहुत बार एक्जाम्स में पूछ आता है लगबग मैं देखता हूं दोस्तों कि हर एक एक इस तरह के प्रश्ट पूछे जा रहे हैं अभी कि जो जो जानना चाहते हैं कि आप लोगों को मैप का इस तरह से प्रश्ट बिल्कुली आसान हो जाएंगे अगर पूछ लिया जाए जैसे जामतार आएगा धनबाज बोकारो हजारी बाग और लातियार आ जाएगा इस कोई भी आप लोगों का चेंज भी कर दें तो कोई परिशानी नहीं होगी तो एक बार आप लोग पॉइंट आउट कर लीजिए ठीक है दोस्तों यह नौर्थ है यह साउथ है इसके अलावा एक और प्रश्ट दोस्तों बहुत बार पूछा जाता है कि छार्खेंट के चार आप बार अटकन्ड राज्जी का दुसरा सरवादिक जन सिंख्या वाला जिला कौं सा है पहला सबसी जाला जैंसि Lewis को है उसके ऑद का इसके बाद गिरीढिया आता है उसके बाद पूर्वी सिम्भूं आता है यह याद कर लीजीगा अगरंद पूछा जै तो होता गोड़ स्कूट है अगला complaining दोस्तों के जर्खंड राजी के राज चिंन्ह में में जै अक्षर के ओपर जो है चोटे चोटे बिंदू है यह से鉄塔 कि सามाजिक समर्था को ज़ारखंड के विकास करता है यह जो डॉन है दोस्तों यह डिनोट करता है जो साधिक और बहुत सारे अट करता है यह जवं Big यह नॉन fraction जहात्णियन का सूचक है। इसके बीच में जो यह असोग चक्र है आप लोग देख पाँ रहे हैं यह असोग चक्र है। यह के अदि नोट करता है गती, सीलता परीवर्तन और प्रपरगति का सूचक है यह जी यह जो बिंदू है यह जो बिंदू आप लोग देख पा रहे हैं यह जो डॉट्स आप लोग देख पा रहे हैं यह सुचक है किसका सुचक है दोस्तों यह चोटे-चोटे बिंदू जो है विकास के सुचक है इसके अलावा यह जो चाड़ जे के दोरा जो स्क्वैर का फर्मेशन हो रहा है यह क्याट नोट कर रहा है यह सादगी जो है सुजिता और समाजिक समर्था को दर्सारा है ठीक है इसके अलावा एक और परसण पूछा यह सकता है कि इसी किस ने बनाए आई यह अमिताब पांडे दोरा बनाय गया है वह नेस्टिट अप डिजाइन के थे अमिताब पांडे उन्होंने इसे बनाया है और अगर पूछा जाए कि इसका जो सिंबॉल है जारकन का सिंबॉल इसे राज जो है यहाइन है कि फैबरियरी यह आप लोग नयौट कर लेजिए दोस्तों फैबरेरी जो है 2012 गों को इसे आधिकारिक जो है वह स्कूर्थी परदान की गई तो यह कुछ महतुपूर्ण प्रस्य में भी इसे पूछा सकते हैं दोस्तों इसले माधने मैं बता दिया अग्ला ने दोस्तों कि जन संख्या जो जन गर्णाना दोहजर एग्यारे के अनुसार जारखंड का लिंगा नुपात क्या है यानि सेक्स रेश्यो के बारे में पूछा जा रहा है कि पर 1000 जो मेल में फिमेल की संख्या कितनी है 896-95881 या 948 तो दोस्तों पर 1000 में जन गर्णाना दोहजर एग्यारे के अनुसार 948 जो है वो फिमेल से कहीं कि इसका 949 भी मिल जाता है दोस्तों ठीक है और डाटा में जो रहे हैं आप लोग देख लिजेगा उसके निसासे कर दीजेगा इसके अलाबाब में भी पूछ लिय अनुसार सजाने के लिए तो पशिमी सिंगों सिंडेगा पाकूर खोटी गुमलाप्रों कर सकते हैं इस तरह से नियुनुतम सिंग लिंगानुपाद पूछा जाए तो धंबात रामगर बोकारो और तेवगर ठीक है इसके अलावा में भी आपको पूछ लिया सकता है कि ग् सबसे कम कहां पूछा जाए सबसे कम की बात की जाए तो मिनमम में धनबाद में 909 है पर 1000 में ठीक है तो यह दोनों आप लोग नोट कर लिए ज्यादा के बारे में मैकसमें पूछा जाता है तो ज्यादा में पश्यमी सिंग्भों में कम में धनबाद है अगला प्रस्ना दोस्तों के जारकन राज के किस जिले में अनुसूचे जातियों की संख्या का प्र कितना है यानि इंसीटी पूछी जारी है कितना है 778-84-14 या 514 वर्ग परती वर्टी किलोमेटर जो कितना है आपको बताना है 4 also critical किलोमेटर tो इस यहाँ प्रति वर्ग कर लीजेगा ठीक है सभी परति वर्ग ही है आप लिग Pour сколько you can 4 okay karta 44 की बात की जाना रही ए 2 स्क्वार किलोमेटर में 400 14 opportunity है और सरवाधी जनसिंक्या वाला जिला जो है वो राची है और निमितम जनसिंक्या वाला जिला कौन साथ हो तो वो है लोहर तक का असी साल जिस वह जो जह जहरकंड का गथें किया गया तो इसके वालावा एक बार प्र weakerशन पूछा याता है जारकन का हाई कोट कहा है जारकन का हाई कोट कहा है जारकन का हाई कोट जो है वो राची में ही जारकन राज्य में इस तरी पुरुष अनुपात के मामले में किस जनजाती की महिलाएं पुरुष संख्या से अधिक है आपको बताने है उस जनजाती का नाम जिसकी महिलाओं की पुरुष चे अधिक है खड़िया, मुण्डा, उराओ या संथाल तो दोस्तों सही उत्तर है खड़िया जनजाती की जो महलाओ की संख्या है वो पुरुष जन संख्या से अधिक है और झारकर्ट में मुखिता इसका निवास्ता जो है वो गुंगला, सिंग्भूम, हजारी भाग और मानभूम में माना जाता है ठीक है इसके बारे में तो मैंने प्रवेस वीडियो में आप लोगो डीटेल बताया था दोस्तों कि खड़िया जो है मुख्यत तीन वर्ड में डिवाइडेड है पहारी खड़िया धेलकी खड़िया और दूद खड़िया ठीक है तो ये कुछ इंपॉर्टेंट बाते थी अगला प्रस्तों कि निम्न में से उच्छी से निम्न जनसंक्या घंत्रों का 2011 की जनसंक्या कैनुसा सही कर्म क्या क्रम क्या होगा अर्था जो है सबसे जादा जनसंक्या जिस जो है राज्य की है उससे आपको सुरू करना है सबसे कम जनसंक्या की और बढ़ते रहना है आपको नीचे लिए अपसंस में से पंजाब भिहार जाकंड और उत्राखंड में से आपको चूज करना है तो दोस्तों सही उत्तर है सबसे जादा जनसंक्या से सबसे कम जनसंक्या की और अगर बढ़े तो सबसे ज्यादा जयन संक्या बिहार का है उसके बाद पंजाब का उसके बाद उत्रखंड का आता है सई करम इह होगा बिहार पंजाब कि ऊफिक लिया जाता है तो जहारीखन राज में आप्रेक्समिंट्ली यह डाटा है दोस्तो जहर 32,620 मानी गई 32,620 ठीक है अगला प्रस्न है दूस्तों कि जारकन राज के गठन के पशका सबसे पहले किस जीले का गठन किया गया? अरथा जारकन राज же का जब गठन हुआ तब पता अगर दूस्तों कि 18 जीले का गठन किया गया बाद में 6 जिले बढ़ाएगे टोटल 24 जिले अभी ततकाल में है तो पूछा गया है कि जारकन राज के गटन के पशचाद सबसे पहले जो है वो लातेहार जो है डिस्ट्रिट का गटन किया गया अगला प्रसन दोस्तों कि जारकन राज निर्मान के समय राज में कुल कितने अनुमंडल थे आपको बताना है तो राज्य निर्मादा जब हुआ दोस्तों दो हजार में उस वक्त झारकंड में टोटल जो है तेंगे अनूमंडल थे और आभी कररेंड़ कितनेइंध दोस्तों अभी 34 है जाटी छोटनागोर परमंडल उत्री चोटनागोर परमंडल पलामो परमंडल को और संथाल परमंडल ये ओल डाटा है दोस्तो अगर कुछ न्यूटेंजर हैं जरूर आप लोग कमेंट केजिए ताकि बाकी लोगों को भी सही अपडेट मिलाएं अगला पर समय दोस्तों की बिहार के कितने प्रतिसर भोबाग को काट कर जारकंड राज्ज का गठन किया गया अर्थाथ 15 नौबर 2000 में जब जारकंड का ठश्वा राज्ज के रूप में गठन किया गया उस वक्त बिहार के कितने प्रतिसर भाग को काट कर जारकंड राज्ज का गठन किया गया आपको बताना है नीचे लिए के ऑप्शन में से दोस्तों उस वक्त जो है बिहार का जो है 45.80 जो है प्रतिसर ने अप्रोप्समेटली 50% जेकल आप लोग सेकते हैं कि भाग को काट कर जो है वो जारकंड राज्ज का गठन किया गया 45.80% कि भाग बिहार से 45.80% भाग को काट के जारकंड बनाया गया अगला प्रस्ण जारकंड के किस प्रमंडल में सर्वादिक जिले हैं आपको बताना है ठीक है तो सर्वादिक जिले जो है वो उत्तरी छुटनागपूर में है एक और इंपॉर्टन चीज में बता दो दोस्तों कि अभी रेसेंट जो एक्जाम्स वे इसमें ये प्रस्ण बहुत पूछा जा रहा है कि कौन से जिले को जो है कौन से जिले से काट कर अलग किया गया ठीक है जिसे पूछ लिया जाएगा कि लातिहार जो है वो बना जो है निص्वा जो जिला बना लातिहार वो किससे काट कर अलग किया गया तो वो जो है पलामो से काट कर अलग किया गया लातिहार को 4 अपरेल 2001 में उसके अलावा पूछा जाए कि जामतारा जो है उसे किस से अलग किया गया तो जामतारा को जो है वो दुंका से काट कर अलग किया गया ठीक है कब 26 अप्रेल 2001 को इसके अलावा सिम्डेगा को गुमला से काटकर अलग गया गया कब 30 अप्रिल 2001 को इसके अलावा 22 राज्जी है अपना कौn सा है दोस्तो सराइकला करसावा जो है उसको पहशिमी सिंभुम से काटकर जो है 12 स TB 2007 को अलग किया गया इसके वाला खोंटी जो है वो रांची से काट कर बनाया गया और रामगोर्ड को जो है वो हजारी बाग से काट कर बनाया गया ठीक है तो ये काट कर बनाये जाने वाले जो है प्रशन बहुत जादा पूछे जा रहे हैं यह आप जरूर एक बार नोट कर लीज़े दोस्तो अगला प्रसन दोस्तों कि जहरकन राज में अभी तक कुल कितने व्यक्ति जो है मुख्यमंतरी पत पे आशीन हो चुके हैं आपको बताना है दस पांच छे या आठ दोस्तों जहरकन के मुख्यमंतरी के बारे में जितने बहुत प्रसन हो सकते हैं मैंने अर्लेडर एक विडिय से लेकि सब्सक्र पर की और अभी रिसेंटली भृत की ब कर्स बर्ड-ट के बहरती जनता पार्टी से वह 28 नमबर 2004 दक सब्सक्राइब किया था ठीक है वह जम से इस्ट से खड़े होते हैं और एक पर्षन और पूछ आयाता है दोस्तों कि जार्कन के पहले जो है गैर आदिवाशी जो है मुख्यमंत्री कौन है तो हमारे रगवर दाज जी जार्कन के पत्म जो कैपिटल के बारे में पूछा जाए रहा है जार्कन की जार्कन का इंडस्ट्री का बिटल नौन अफदेश आपको पता होगा बुकारो राची जमसितपूर अधनबाद में से जमसितपूर ही हो सकता है क्योंकि इसको का जो प्लांट लगा हुआ है सबसे बड़ा जो टाट इस तरह से डिवाड़ेड़ दोस्तों बीस सीटे इसमें से 14 जो सीटे है वो लोकसवा सीटे और छे सीटे जो है वो राज्यसवाद सीट के रूप में है इसके लावा एक और प्रसन दोस्तों में भी पूछ लिया जाता है कि सबसे बड़ा संसदिये चेत्र कौन सा है तो प अगला प्रसने दोस्तों के जारकंड उच्छ नियाले के वर्तमान मुखिन म्याधिस कौन है यानि चीप जस्टिस शब जारकंड कौन है हाई कोट क्या आपको बताना है अल्तमस कबीर परदिप कुमार मोहंती ज्यान सुदा मुष्र या धीरु भाई नाराइन भाई पटेल दोस्तों बता दो जारकंड के जो है एक्टिंग जो चीप जस्टिस के रूप में कारियरत है जस्टिस डी अन पटेल उनका पूरा नाम है धीरु भाई नाराइन भाई पटेल इसके लिए कि आप लोग कन्फिस्ट मत हुएगा वह 2017 से जो है एक्टिंग जस्टिस के रुप में जारकंड में कारियरत हैं दोस्तों यह थे कुछ महत्वपूर्ण प्रश्ण आगे भी मैं बाकी का सीरीज जो है अपलोड करता रहूंगा और बाकी चीज़े जो ज चीजी आगए जैसे जयक्जान की नीथियां कौन सी हैते हैं जारकंड के संस्कृति हो जारकंड के इतिहास हो साजन व्यवस्ता हो कानून हो जारकंड के भुबोन और चीजे में धीरे अप्लोड लूगा उसका इंपोर्टन प्रस्ट आ जो कि आपके वे나ीज से बहुत ही चुड़ा है जरू से जरू सफलता मिलेगी थैंक्स पर वाचिंग मैं वीडियो जय हिंग जय भालत